नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे संसकार चैनल में, दोस्तों अगर अपने जिन्दगी में कुछ नया सीखना चाहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे, गनेश चतुर्थी 2023 में कब है, जानिये सही दिन और त पारीक क्या है, उजा करने का शुभ मुहूर्थ कब है, उजा विधी क्या है, और चतुर्थी तिथी कब शुरू होगी, और कब समाप्थ होगी, जानिये इस वीडियो में, दोस्तों भादरपद माह के शुकल पक्ष की चतुर्थी तिथी, पर भगवान गनेश का जन्मोत सव मनाया जाता है, गनेश चतुर्थी पर इस दिन गौरी पुत्र गजानन की घर-घर में स्थापना की जाती है, ये त्योहार दस दिन तक चलता है, इन दस दिनों में गनपती के भक्त पूरे विधिविधान से बप्पा की आराधना करते हैं, फिर अनंत चतुर्थी पर गनेश जी की मूर्ती का, विसर्जन कर उन्हें विदा किया जाता है, वैसे तो भारत में गनेश उत्सव धुमधाम से मनाया जाता है, लेकिन महाराष्ट्र में इस त्योहार की रौनक कुछ विशेश ही होती है, मान्यता है कि गनपती बप्पा को गनेश चतुर्थी पर अ पूजनिय भगवान गनेश रिद्धि सिध्धी के दाता है, मान्यता है कि जो गनेश उत्सव में दस दिन तक अपने घर में गनपती जी की स्थापना करता है, पूरी श्रधा का साथ उनकी आराधना करता है, गजानन उसके तमाम संकट हर लेते हैं, गनपती की पूजा से स साधक का जीवन सुक्सम्रिद्धी से परिपूर्ण रहता है, गनेश जी को प्रसन्न करने के लिए, गनेश उत्सव का विशेश महत्व है, क्योंकि इन दस दिनों में वह पृत्वी पर निवास करते हैं, दोस्तों विघनहर्ता गनेश की स्थापना शुभ मुहूर्ट में करना चाहिए, आइए जानते हैं, साल 2023 में गनेश चतुर्थी का प्योहार कब मनाया जाएगा, गनेश चतुर्थी 2023 देट, दोस्तों भादरपद के शुपलपक्ष की चतुर्थी से इस माह की चतुदर्शी तिथी, यानि की दस दिनों तक भगवान गनेश धर्ती पर वास करते हैं, इस साल में गनेश चतुर्थी 19 सितंबर 2023 को मनाई जाएगी, दोस्तों आएए जानते हैं, साल 2023 में गनेश उत्सव कब से शुरू होगी, गनेश उत्सव शुरू 19 सितंबर 2023 को शुरू होगी, गनेश उत्सव समात्र अनंत चतुर्दशी 28 सितंबर 2023 को है, गनेश तुर्थी दो हजार तेईस स्थापना मुहूर्थ। तुर्थी दो हजार तेईस को है।